तो सबसे पहले LIC हाउसिंग फाइनेंस के कंबाइंड open interest को देखेंगे आप, यहाँ पे फ्यूचर के कंबाइंड open interest को देखेंगे तो आपको यहाँ पिछले तीन दिनों से इस पे लॉन्ग होता हुआ दिखाई पड़ रहा है, मतलब यह इस पे तेजी देखने को मिल रही है कंबाइंड open interest के ऊपर। और साथ ही साथ आप देखेंगे तो यहाँ पे कैश में भी डिलीवरी लिया जा रहा है LIC हाउसिंग फाइनेंस के स्टॉक के ऊपर, फ्यूचर के ऊपर। LIC के फ्यूचर open interest के ऊपर शॉर्ट और मीडियम टर्म का ट्रेंड अगर आप देखेंगे तो आपको इंट्राडे में लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है। आपको यहाँ पे देखिए oi आपको 0.5% के करीब, 0.59% के करीब चेंज हुआ है और प्राइस करीब 1.1% के आसपास ऊपर जाते हुए दिखाई पड़ा है। और साथ ही साथ अगर पिछले पाँच दिनों का कंबाइंड आप ट्रेंड देखेंगे, मीडियम टर्म के लिए ट्रेंड देखेंगे तो इस पे आपको सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ा है और इंट्राडे में लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ा है। और यहाँ देखेंगे 172% वॉल्यूम भी इस जगह पे होते हुए दिखाई पड़ा है, अप जाते हुए दिखाई पड़ा है। और इस जगह 29% open interest चेंज हुआ है पॉजिटिव और करीब 5% का प्राइस ऊपर की तरफ जंप किया है पिछले पाँच दिनों में। तो ओवरऑल आप देखें इस जगह तो एक ट्रेंड आपको दिखाई देगा जो पॉजिटिव दिखाई पड़ रहा है। फ्यूचर open interest पे मीडियम टर्म और शॉर्ट टर्म ट्रेंड पता लगाने के बाद अब जरूरी है कि इसके इम्पोर्टेंट लेवल को फाइंड आउट करें, जिसके लिए हमें ऑप्शन चेन पे जाना होगा। लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। LIC का ऑप्शन चेन पे आएंगे तो यहाँ पे आपको कॉल साइड में जो पोजीशन दिखेगा इस लेवल पे देखिए दो इंपॉर्टेंट लेवल आपको नजर आएंगे। यहाँ पे 605 लॉट्स का open interest आपको खड़ा दिखेगा, 680 का स्ट्राइक है और इसके बाद इस जगह पर 844 लॉट्स का open interest आपको दिखेगा, 700 का स्ट्राइक है। तो कॉल साइड में रेसिस्टेंस के लिए यह 680 और 700 का दो स्ट्राइक हो सकता है जो LIC के ऊपर रेसिस्टेंस दे। दूसरी तरफ मेजर सपोर्ट आपको जहां पर दिख रहा है, यहाँ पे देखिए 650 का ये स्ट्राइक, 284 का यहाँ पे open interest खड़ा मिलेगा और इसके बाद 251 लॉट्स का open interest आपको यहाँ खड़ा मिलेगा, 660 का स्ट्राइक है। इसके अलावा इस लेवल पे भी 185 लॉट्स का open interest आपको खड़ा मिलेगा। अनवाइंडिंग में यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है 640 का स्ट्राइक है। तो LIC के ऊपर ये तीन लेवल्स हैं जो एक सपोर्ट का काम कर सकते हैं।
LIC के ऊपर जो अभी ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ रहा है वो 640 से 700 तक का एक ट्रेडिंग रेंज दिखाई पड़ रहा है और इसका जो पिवट स्ट्राइक है वो 660 का स्ट्राइक पिवट स्ट्राइक है, क्योंकि इस जगह कॉल में देखिए तो 233 लॉट्स का Open Interest कॉल साइड में दिखेगा और 251 लॉट्स का Open Interest आपको पुट साइड में दिखेगा। अगर इसके ऊपर LIC टिका रहता है तो हमें ऊपर की तरफ 675, 680 के लेवल देखने को मिलेंगे। इसके ऊपर निकलेगा तो 690 और 700 तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन इसके नीचे फिसलेगा तो 650, 645 और 640 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो 660 का जो लेवल है पिवट स्ट्राइक है, मेक और ब्रेक लेवल है, जिसको आपको ध्यान रखना है। तो स्टॉक को कैसे सेलेक्ट करें और साथ ही साथ इन फ्यूचर OI buildups को कैसे हमें यूज करना है, इसके लिए एक वीडियो आई बटन में मिलेगा जिसे आप जरूर देख लीजिएगा। LIC के ऑप्शन सेंटीमेंट को देखेंगे तो यहाँ पे मिला जुला दिखाई पड़ेगा, थोड़ी सी बाइंग, थोड़ी सी राइटिंग, थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग, अनवाइंडिंग, सारा ही साइकिल इस पे दिखाई पड़ रहे हैं। LIC के वही बिल्डअप आप देखेंगे तो पुट साइड में आपको यहाँ पे अनवाइंडिंग दिखाई पड़ेगा। जिन लोगों ने पुट पे लॉन्ग कर रखा था वे अनवाइंड करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। साथ ही साथ आपको कॉल साइड में थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है और अनवाइंडिंग भी दिखेगा। फिर आपको 680 के ऊपर से 690 तक आपको कॉल राइटिंग भी होते हुए दिखाई पड़ेगा, थोड़ी पुट राइटिंग भी होते हुए दिखाई पड़ेगी। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो LIC का जो OI बिल्डअप है कंफ्यूज करने वाला है, सारे के सारे OI बिल्डअप है। मतलब इस Open Interest OI बिल्डअप पे कोई भी ट्रेंड आपको क्लियर नहीं दिखाई पड़ रहा है। लेकिन 660 का जो लेवल है वो पिवट स्ट्राइक है, उसके ऊपर रहेगा तो ये पॉजिटिव रहेगा। अगर उसके आसपास ये रहा तो ये थोड़े से समय, ये थोड़े समय के लिए उस रेंज में घूमता रहेगा। जब ये ट्रेडिंग रेंज को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो इसमें हमें बड़े मूव देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल के लिए ऐसा प्रतीत होता है कि उसी ट्रेडिंग रेंज में घूमता रहेगा जिसे हम लोगों ने ऑप्शन चेन के ऊपर फाइंड किया। डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिलेंगे, आप उन सब लिंक से अकाउंट ओपन करके हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं।